Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने Business Studies के चैप्टर नंबर वन को देखेंगे और उसमें से बनने वाले MCQs को देखेंगे, यानी कि उस चैप्टर में से कौन-कौन से MCQs आ सकते हैं, तो आज हम वो करेंगे। तो गाइस देखो, सबसे पहली चीज़ तो MCQs जो भी आएंगे आपके कंसेप्ट में से आएंगे, कंसेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए। तो आज हम MCQ कंसेप्ट बेसिस पर देखेंगे। जैसे कि चैप्टर वन में गाइस एक टॉपिक है levels of management, यानी कि management के कितने लेवल होते हैं, टॉप, मिडल एंड लोअर, ये सबको पता है, राइट। अब इसमें किस तरीके के MCQs आ सकते हैं इस टॉपिक में से, तो सबसे पहले तो गाइस आता है इनके कामों से रिलेटेड। जैसे कि वो आपसे कह सकते हैं कोई केस स्टडी देखिए, मिस्टर राज हैं, वो ये काम कर रहे हैं and he is responsible for the survival of the organisation, या he is the policy maker, वो पॉलिसी बना रहा है या वो स्ट्रेटेजी बना रहा है, तो वो किस लेवल पर काम करता है। तो गाइस टॉप लेवल एक ऐसा लेवल होता है जहां पर ये सारे काम करे जाते हैं, welfare and survival of the organisation, policy top level पर बनाई जाती है, स्ट्रेटेजी टॉप लेवल पर बनाई जाती है। इसी तरीके से मिडल लेवल गाइस जो होता है वो इन पॉलिसीज़ को इंटरप्रिटेट करता है, इम्प्लीमेंट करता है, डिपार्टमेंट्स का सारा काम करता है। तो आपको एक केस स्टडी इस पर भी आ सकती है कि पॉलिसी इंटरप्रिटेशन मिस्टर राम कर रहा है तो मिस्टर राम किस लेवल पर लाई करता है, तो मिडल लेवल पर है, ठीक है। इसी तरीके से गाइस एक आता है लोअर लेवल के लिए, जिसमें लोअर लेवल कौन सा होता है, जहां पर हमारे सुपरवाइजर और एक्चुअल वर्कर काम करते हैं। इस पर एक केस स्टडी आती है कि जो क्वालिटी चेक करने का काम मिस्टर रमेश का है, तो रमेश किस लेवल पर काम करते हैं, तो रमेश सुपरवाइजरी लेवल, जिसे हम लोअर लेवल कहते हैं, वो ये काम करते हैं। तो सबसे पहले जो पॉलिसीज होती है वो यहाँ बनती है, ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी, स्ट्रेटेजी, सर्वाइवल, सारा काम टॉप का होता है। उनका इंटरप्रिटेशन करना, डिपार्टमेंट्स को देखना मिडल का होता है। लोअर लेवल में गाइस सारे आपके एक्चुअल वर्कर, यानी कि एक्चुअल वर्कर, सुपरवाइजर, फोरमैन आते हैं, ठीक है, जो डे टू डे काम को सारा देखते हैं और प्रोडक्शन को देखते हैं। तो इनके एक तो काम से रिलेटेड आपको MCQs आ सकते हैं। दूसरा गाइस होता है रैंक से रिलेटेड। रैंक जैसे टॉप लेवल management में कौन से लोग लाए करते हैं, तो जैसे CEO of the company, managing director, president, vice president, chairman, ये सारे टॉप लेवल में हैं, यानी कि हाई लेवल के लोग हैं। तो वो आपको कोई भी पर्सन देंगे और बोलेंगे he is the president of the company, तो वो किस लेवल में है, टॉप में। मिडल लेवल में कौन आता है गाइस, मिडल लेवल में सारे मैनेजर्स आते हैं, चाहे वो प्रोडक्शन मैनेजर हो, डिपार्टमेंट्स के जो भी मैनेजर्स होते हैं, finance manager, HR manager, sales manager, ये सारे मैनेजर्स आपके मिडल लेवल में आते हैं। लोअर लेवल में कौन आता है, लोअर लेवल में आपका सुपरवाइजर आता है और आपका फॉरमैन आता है।
ठीक है, इसके अलावा आपकी एक्चुअल लेबर भी इसी में आती है लोअर लेवल में। ठीक है, अब ये लेवल के आपको क्वेश्चन वही रैंक से रिलेटेड आ सकते हैं कि एक पर्सन है जो सुपरवाइजर है तो बताओ वो किस लेवल पर है, तो आपको बताना है लोअर लेवल पर है। ओके, अब ये तो हो गए लेवल से रिलेटेड MCQs. अब इसके बाद ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड MCQs क्या होते हैं। देखो ऑब्जेक्टिव बिजनेस में तीन टाइप के होते हैं। पहला ऑर्गेनाइजेशनल, जिसे हम इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव कहते हैं। ये बिजनेस का बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है जिसमें बिजनेस तीन चीज़ों पर फोकस करता है। पहला सर्वाइवल पर, ये हम एटलीस्ट अपने बिजनेस को सर्वाइव करा लें, यानी कि कंपटीशन से लड़के अपने आप को एटलीस्ट हम बंद ना करना पड़े हमें बिजनेस, हम सर्वाइव कर सके, हमारा बिजनेस नो प्रॉफिट या नो लॉस पर चलता तो रहे, दैट इज अ सर्वाइवल। और जब हम सर्वाइव कर जाते हैं तो हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव बनता है प्रॉफिट कमाएँ। जब प्रॉफिट कमाने लग जाते हैं तो नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव बनता है कि अब आगे बढ़ना है, दैट इज ग्रोथ। ठीक है, ये बिजनेस का बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है जिसे ऑर्गेनाइजेशनल इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव के अंदर रखते हैं हम। ठीक है, तो आप इसमें अच्छी तरीके से इसको पढ़ना और इसमें केस स्टडीज़ या एमसीक्यू ऐसे आ सकते हैं कि कोई भी एक पर्सन है और he is working on the survival of the organisation और वो अपने सारे एफर्ट्स लगा रहा है कि बिजनेस को सर्वाइव करा दे, तो वो कौन सा ऑब्जेक्टिव फुलफिल कर रहा है, तो ऑर्गेनाइजेशनल कर रहा है। अगर वो सारा अपना एफर्ट्स लगा रहे हैं कि प्रॉफिट में लेकर आना ही आना है, अभी तक लॉस में थे, no profit and no loss में थे, अब प्रॉफिट कमाना ही कमाना है, तो वो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा है। ग्रोथ ऑर्गेनाइजेशनल है। इसके बाद आता है guys next objective social. Social जो सोसाइटी से रिलेटेड है, जैसे कि अगर बिजनेस कोई स्कूल बनाता है या अपने एम्प्लॉयज़ को के लिए, बच्चों के लिए क्रेचेस प्रोवाइड करता है, या फिर आ, कोई ऐसा टेक्निक यूज़ करता है जिससे एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन ना फैले, तो वो कौन सा ऑब्जेक्टिव फुलफिल करता है, सोशल, जो सोसाइटी के लिए हम करते हैं, जैसे पार्क बनवा देना, ग्रीनरी करना, तो वो सोशल ऑब्जेक्टिव है। ठीक है, पर्सनल ऑब्जेक्टिव कौन सा होता है, जो पर्सन से रिलेटेड होता है, और पर्सन कौन से, यानी कि एम्प्लॉय से रिलेटेड। अब एम्प्लॉय से रिलेटेड गाइस जो ऑब्जेक्टिव होते हैं उसमें बेसिकली उनको फाइनेंशियल नीड, यानी कि उनको एक अच्छी सैलरी देना, उनके सोशल नीड, उनकी पहचान बनाना, और उनकी हाई लेवल नीड यानी कि उनको डेवलपमेंट देना, उनको और हाई लेवल रैंक तक पहुंचाना हमारे पर्सनल ऑब्जेक्टिव में आते हैं, जिसमें हम अपने एम्प्लॉयज़ को ध्यान में रखकर काम करते हैं। तो आपको इससे रिलेटेड भी MCQs आ सकते हैं कि भाई हम लोग जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने किसी वर्कर को उसकी सैलरी अच्छी प्रोवाइड कर रही है, तो यानी कि वो उसके कौन सा पर्सनल नीड को फुलफिल कर रही है, यानी कि पर्सनल ऑब्जेक्टिव को फुलफिल कर रही है, क्योंकि एम्प्लॉयज़ की सैलरी को देखा जा रहा है। और जब अगर आ जाए कि भाई पार्क मेंटेन कर रहे हैं तो सोशल ऑब्जेक्टिव है। ठीक है, इसके अलावा गाइस एक टॉपिक है इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी, इस पर भी काफ़ी केस स्टडीज़ आती है। देखो इफेक्टिवनेस का मतलब होता है किसी काम को टाइमली कंप्लीट करना, भले ही उसमें हमारी कितनी भी कॉस्ट आए, डबल कॉस्ट आए, ट्रिपल कॉस्ट आए, बट इफेक्टिवनेस का मतलब है आपको तीस दिन का टारगेट दिया गया था और आपने तीस दिन में काम कर लिया। लेकिन एफिशिएंसी का मतलब होता है आपने तीस दिन में काम तो किया बट विद मिनिमम कॉस्ट। बनना चाहिए था प्रोडक्ट सौ रुपये का और आपने अस्सी रुपये का ही प्रोडक्ट बना के काम को कंप्लीट कर दिया, तो उसे बोलते हैं एफिशिएंसी। ये एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन में दोनों चीज़ें चाहिए होती है, इफेक्टिवनेस भी और एफिशिएंसी भी। अब इसमें जो एमसीक्यू आपका बनता है, आपको एक केस स्टडी दी जाएगी, मिस्टर ए हैं, ठीक है, उसने अपना काम टाइमली कंप्लीट कर दिया बट उसकी कॉस्ट जो कि 150 होनी चाहिए थी अब वो 200 पहुंच चुकी है। तो कौन सा चीज़ है, एलिमेंट है जो लैक है? तो इफेक्टिवनेस यहाँ पर है लेकिन एफिशिएंसी नहीं है, क्योंकि उसने टाइमली तो कंप्लीट किया बट उसने कॉस्ट बहुत ज़्यादा इंकर्ड कर दी, तो एफिशिएंसी नहीं थी। तो इस तरीके की केस स्टडी इसमें से आती है। हमें बिजनेस में दोनों ही चाहिए होते हैं, हमें काम को टाइम पर भी कंप्लीट करना है विद मिनिमम कॉस्ट। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दैट इज कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है गाइस सिंक्रोनाइजेशन, यानी कि बिजनेस में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, ठीक है। अगर एक परचेज डिपार्टमेंट परचेज करके नहीं लाएगा तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट सामान को नहीं बना पाएगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट नहीं बना पाएगा तो आगे सेल्स नहीं हो पाएगी। फाइनेंस डिपार्टमेंट अगर फाइनेंस नहीं देगा परचेज को तो वो परचेज नहीं कर सकता। तो इन्हें आपस में मिलकर चलना होता है सिंक्रोनाइज वे में, एक दूसरे को हेल्प करते हुए, ताकि किसी का भी काम ना रुके। फाइनेंस वाला इसे पैसे देगा तभी ये परचेज करेगा, तभी प्रोडक्शन होगा, तभी सेल होगी, right. That is called coordination, जिसे हम Management का एसेंस कहते हैं, यानी कि Management कोऑर्डिनेशन के बिना कुछ भी नहीं है, राइट। तो अगर आपको कोई एक ऐसा एमसीक्यू आता है जिसमें वो ये चीज़ बोलते हैं कि भाई परचेज डिपार्टमेंट अपने काम को नहीं कर पाया बिकॉज फाइनेंस वाले ने उसको पैसे नहीं दिए, तो क्या होगा? That is the lack of coordination. कौन सा चीज़ है जो लैक कर रहा है? कोऑर्डिनेशन। अब अगर आपको इसी पर एक और एमसीक्यू आ सकता है जिसमें ये होती है कि सेल वाला अपने टारगेट नहीं पूरे कर पाया, सेल नहीं कर पाया क्योंकि प्रोडक्शन वाले ने प्रोडक्शन उतनी नहीं करी। प्रोडक्शन वाले ने बोला कि भाई परचेज नहीं आया था, परचेज वाले ने बोला कि मेरे को फाइनेंस ही नहीं मिला था, तो इन्होंने एक दूसरे पर अपनी गलतियां थोप दी और जिसकी वजह से काम नहीं हो पाया। तो हम यहाँ पर बोलेंगे क्या नहीं है इन लोगों के बीच? कोऑर्डिनेशन, सिंक्रोनाइजेशन, कि आपस में मिलकर चलते और काम को पूरा करते, वो चीज़ नहीं थी। तो ये एक मेन केस स्टडी एमसीक्यू इस पर भी बनता है। आई होप गाइस आपको ये जो भी इंफॉर्मेशन है, जितने भी टॉपिक्स हैं समझ आए होंगे, और अगर समझ आए तो लाइक ज़रूर करना गाइस वीडियो को, और आप अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर या फिर youtube पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी है Tabitamassey, और नेक्स्ट वीडियो में अदर टॉपिक्स के साथ मिलेंगे। Thank you.